दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 आंध्र प्रदेश में शून्य, तमिलनाडु में भी शून्य, ममता बनर्जी ने बताया बीजेपी का रिपोर्ट कार्ड। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और बीजेपी के बीच अमित शाह की रैली के दौरान हुई हिंसा को लेकर के तनाव इतना बढ़ गया है कि ममता बनर्जी ने लोकसभा चुनाव को लेकर के बीजेपी का रिपोर्ट कार्ड पेश किया है। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में 100 से आंकड़े पार नहीं कर पाएगी। ममता बनर्जी ने चुनावी नतीजों का अनुमान लगाते हुए बीजेपी को गुंडा पार्टी की उपाधि दे दी। उन्होंने कहा है कि बीजेपी पैसों के दम पर जनता के वोट खरीदना चाहती है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी के नेता 300 से ज्यादा सीटें जीतने का दावा करते हैं, लेकिन सच्चाई कुछ और ही है। इसी दौरान उन्होंने बताया है कि किस राज्य में बीजेपी को कितनी सीटें मिलने का अनुमान है। ममता बनर्जी के हिसाब से बीजेपी को आंध्र प्रदेश में शून्य, तमिलनाडु में भी शून्य और महाराष्ट्र में 20 सीटें मिलने की संभावना है। उन्होंने कहा है कि इस चुनाव में बीजेपी को करीबन 200 सीटें का नुकसान होने वाला है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस के प्रमुख प्रवक्ता सुरजेवाला ने भी कहा है कि लोकतंत्र के इतिहास में आज काला दिन है। पश्चिम बंगाल का चुनाव आयोग के आदेश के अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जारी प्रक्रिया का अनुपालन नहीं हुआ है तथा आयोग ने सबको समान अवसर देने के असंवैधानिक कार्य का निर्वहन भी नहीं किया है। यह संविधान के साथ ही अक्षम विश्वासघात है। वहीं दूसरी ओर तृणमूल कांग्रेस अध्यक्ष ममता बनर्जी ने कहा है कि यह आयोग ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उपहार दिया है जो अभूतपूर्व और असंवैधानिक और अनैतिक है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, आपका आधार कार्ड कहां कहां हो रहा है इस्तेमाल, आप मिनटों में चेक कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, आधार कार्ड आज के समय में हर इंसान का महत्वपूर्ण प्रूफ बन गया है। सरकार ने आधार कई योजनाओं के लिए जरूरी करार दिया है। इतना ही नहीं, आज के समय में सिर्फ आधार नंबर से बैंक में पैसे निकाले और भेजे जा सकते हैं। आधार कार्ड को लेकर के कई सारे फ्रॉड भी सामने आए हैं। ऐसे में आपको जानना जरूरी है कि आपका आधार कार्ड कहां-कहां इस्तेमाल हो रहा है। इससे आप अपने आधार कार्ड को ट्रैक कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि यूआईडीएआई अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर यह सर्विस शुरू कर दी है, जिससे आप अपने आधार कार्ड के इस्तेमाल को ट्रैक कर सकते हैं। आपका आधार कार्ड कहां और किस काम के लिए इस्तेमाल किया है ये जान सकते हैं। गौरतलब है कि इस सर्विस का फायदा आप तब उठा सकते हैं जब आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक होगा। जी हां दोस्तों, मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिससे डालने के बाद आपको यह सारी जानकारी मिल जाएगी। जी हां दोस्तों, आपको बता देते हैं कि आखिर वो कौन से स्टेप हैं जिसको आप फॉलो करके आप अपने आधार कार्ड को बारे में जान सकते हैं। सबसे पहले आप यूआईडीएआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। होम पेज खुलने के बाद आधार सर्विस पर क्लिक करें। यहाँ आपको आधार ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन मिलेगा। अब आपसे आधार नंबर मांगा जाएगा। आधार नंबर डालने के बाद आप सबमिट कर देंगे तो आप अपने रजिस्टर मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डाल करके आप सबमिट करेंगे तो आपके सामने आधार इस्तेमाल की सारी डिटेल सामने आ जाएगी। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारत बनेगा चांद पर चौथी ताकत, अपने साथ तेरह पेलोड लेकर के जाएगा तीन दशमलव आठ टन का चंद्रयान दो। जी हाँ दोस्तों, जुलाई महीने में इसरो चांद पर अपना दूसरा स्वदेशी मिशन चंद्रयान दो भेजने वाला है। इस मिशन में तेरह पेलोड होंगे, जिसमें से एक पेलोड अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का भी है। चंद्रयान दो दस साल पहले भेजे गए चंद्रयान एक मिशन का एडवांस वर्जन है। जी हाँ दोस्तों, इसरो ने इस बारे में जानकारी दी है कि इस अंतरिक्ष एजेंसी का वजन जो है वह तीन दशमलव आठ टन होगा, यानी कि तीन मॉड्यूल, ऑर्बिटल लैडर और रोवर। अंतरिक्ष एजेंसी ने इस महीने के प्रारंभ में कहा है कि 9 से लेकर के 13 जुलाई 2019 के दौरान चंद्रयान दो भेजे जाने के लिए सारे मॉड्यूल तैयार किए जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, चंद्रयान दो के 6 सितंबर को चंद्रमा पर उतरने की संभावना है। ऑर्बिटल चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर की दूरी पर अपना चक्कर लगाए, जबकि लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर आसानी से उतरेगा और रोवर अपनी जगह पर प्रयोग करेगा। इसरो के मुताबिक इस अभियान में जीएसएलवी मार्क थ्री पर छप्पन यान का इस्तेमाल किया जाएगा। इसरो ने कहा है कि रोवर चंद्रयान की सतह पर वैज्ञानिक प्रयोग करेगा। लैंड और ऑर्बिटल पर भी वैज्ञानिक प्रयोग के लिए उपकरण लगाए जाएंगे। इसरो के अध्यक्ष के सिवान ने कहा है कि जनवरी में कहा था उन्होंने कि हम यानी चंद्रमा पर जगह पर उतरने जा रहे हैं जहां अभी तक कोई नहीं उतरा है, यानी चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर। इस क्षेत्र को अब तक खंगाला नहीं गया है। जी हां दोस्तों, चंद्रयान दो पिछले मिशन एक मिशन का उपकरण वर्जन होगा। चंद्रयान एक अधिकतम करीबन 10 साल पहले यह किया गया था। ये ग्यारह पेलोड लेकर के गया था, जिसमें से पांच पेलोड भारत के थे, तीन यूरोप के, तीन अमेरिका और एक बुल्गारिया का था। चंद्रयान एक को चंद्रमा की सतह पर पानी खोजने का श्रेय दिया गया है। इसको पीएसएलवी के जरिए लॉन्च किया जाएगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों देश के कोने कोने से घुसपैठियों को खदेड़ेंगे। जी हां दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने कहा है कि देश के हर कोने कोने से घुसपैठियों को खदेड़ेंगे। जी हां दोस्तों, उन्होंने एक सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि एक बार फिर मोदी सरकार बना दीजिए। इसके बाद कश्मीर से लेकर के कन्याकुमारी और कोलकाता से लेकर के कच्छ तक पूरे देश से एक एक घुसपैठियों को चुन चुन कर खदेड़ने का काम भाजपा सरकार करेगी। उन्होंने कहा है कि तेरहवें वित्त आयोग के यूपीए की सरकार ने उत्तर प्रदेश में तीन लाख अस्सी हजार आठ सौ सात करोड़ रुपए दिए थे, लेकिन मोदी सरकार ने उस प्रदेश के विकास के पिछले पांच वर्ष में दस लाख सत्ताईस हजार तीन सौ तेईस करोड़ दिए। कानून व्यवस्था की चर्चा करते हुए अमित शाह ने कहा है कि उत्तर प्रदेश में पहले सपा और बसपा राज्य में पुलिस वाले गुंडे से डरते थे, जनता दर्द से कराहती थी, लेकिन अब योगी सरकार ने गुंडे को उल्टा लटका करके सीधा कर दिया है। अब गुंडे गले में बोर्ड लगा करके घूमते हैं, हमें गिरफ्तार कर लो, एनकाउंटर मत करना। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि बंगाल में रोड शो की चर्चा करते हुए कहा है कि मेरे रोड शो में केंद्रीय सुरक्षा बलों ने मेरी रक्षा की है।
वहां के लॉ एंड ऑर्डर के लिए नहीं था। वहां के लॉ एंड ऑर्डर का पूरा जिम्मा बंगाल पुलिस का था, वह बंगाल सरकार के अधीन है। चुनाव के दौरान हिंसा पूरी जिम्मेदारी बंगाल पुलिस की है। जी हां दोस्तों, अमित शाह ने राष्ट्रवाद को हथियार बताते हुए कश्मीर के मुद्दे की भी चर्चा की। उन्होंने कहा है कि भाजपा कहती है कि कश्मीर से धारा 370 हटा देंगे, राहुल गांधी कहते हैं कि देशद्रोहियों की धारा हटा देंगे। भारत माता के टुकड़े के नारे लगाने वालों को जेल में डालने पर राहुल बाबा को दुख होती है, इसीलिए वे देशद्रोहियों की धारा को हटाना चाहते हैं। जी हां दोस्तों, अमित शाह ने आतंकवाद के मसले पर मोदी सरकार द्वारा उठाए गए कदमों की सराहना करते हुए उन्होंने कहा है कि दुश्मन में दो ही देश ऐसे हैं जो अपने जवानों को खून का बदला लेते हैं, एक अमेरिका और दूसरा इजराइल। इन दो देशों की सूची में मोदी सरकार ने अब तीसरा नाम भारत को जोड़ने का काम किया है। पाकिस्तान पर भारतीय सेना द्वारा की गई एयर स्ट्राइक के मुद्दे पर अमित शाह ने कांग्रेस और सपा बसपा गठबंधन को घेरते हुए कहा है कि एयर स्ट्राइक के बाद दो जगह मातम छा गया, एक पाकिस्तान में और दूसरा राहुल बाबा, अखिलेश यादव और मायावती के कार्यालय में। जी हां दोस्तों, भाजपा प्रमुख ने राहुल गांधी और मायावती और अखिलेश यादव पर निशाना साधते हुए कहा है कि बुआ बबुआ राहुल बाबा कान खोल के सुन लो, यह नरेंद्र मोदी की सरकार है, पाकिस्तान से गोली आएगी तो यहां से भी गोली जाएगी। दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है पाकिस्तान का दावा, वह आतंकवाद पर बातचीत को तैयार, भारत नहीं कर रहा सहयोग। जी हाँ दोस्तों, भारत में हुई कई आतंकी हमलों को साजिश रचने वाले आतंकियों को पनाह देने वाला पाकिस्तान दावा कर रहा है कि वह नई दिल्ली के साथ आतंकवाद पर बातचीत को तैयार है, लेकिन भारत की अड़ियल रवैया अपनाते हुए इस दिशा में सहयोग को तैयार नहीं है। आपको बता दें कि भारत बार बार पाकिस्तान की ओर से द्विपक्षीय वार्ता की मांग करता रहा है कि आतंकवादी और बातचीत एक साथ नहीं कर सकता है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता मोहम्मद फैजल ने कहा है कि प्रधानमंत्री इमरान खान की नीति के मुताबिक इस्लामाबाद भारत के साथ रचनात्मक बातचीत करना चाहता है। आतंकवाद पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी चिंता का कारण है, लिहाजा इमरान सरकार नई दिल्ली के साथ आतंकवाद से जुड़े हर मुद्दे और हर पहलू पर चर्चा करना चाहते हैं, लेकिन इमरान सरकार के लिए भारत का मौजूद रुख सबसे बड़ी चिंता का कारण है। फैजल ने बताया है कि इमरान खान 14 दिसंबर 2018 को अपने भारत के पीएम नरेंद्र मोदी को इस संबंध में चिट्ठी भी लिखी थी। उसमें उन्होंने कहा था कि हम जम्मू कश्मीर के समेत देशों के हितों से जुड़े सभी मुद्दों को शांतिपूर्ण बातचीत करने के जरिए हल करना चाहते हैं। वहीं भारत आतंकवाद के मुद्दे पर सहयोग के लिए तैयार नहीं है। 21 और 22 मई को होने वाले सीईओ की बैठक में, जी हां दोस्तों, फैसला का यह बयान 21 और 22 मई को किर्गिस्तान के होने वाली शंघाई सहयोग संगठन की बैठक के ठीक पहले आया है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और पाकिस्तान के उनके समकक्ष मोहम्मद कुरैशी बैठक में शामिल होंगे। 14 फरवरी को पुलवामा में आतंकी हमले से दोनों देशों के बीच तनाव का माहौल बना हुआ है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, मोदी जी सपने की दुनिया में रहते हैं, उनका सपना टूटने वाला है। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी सपने की दुनिया में रहते हैं और उनका सपना टूटने वाला है। जी हां दोस्तों, उन्होंने एक रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि नरेंद्र मोदी की सरकार पांच वर्ष में अपने वादे पूरा करने में फेल रही है और जनता अब चुनाव से उसका सबक सिखाएगी।
एक सवाल में उन्होंने कहा है कि ये लड़ाई हिंदुस्तान की जनता और नरेंद्र मोदी के बीच है, मैं जनता के साथ खड़ा हूं। राहुल गांधी ने कहा है कि मोदी जी नफरत लेकर के काम करते हैं, अगर उन्होंने पिछले पांच वर्षों में प्यार से काम किया होता तो तस्वीर कुछ अलग होती। अगर वो मनमोहन सिंह, लालू प्रसाद यादव, स्टालिन के पास गए होते और उनके अनुभव का इस्तेमाल किया होता तो हालात कुछ ऐसे नहीं होते। राहुल गांधी ने आरोप लगाया है कि अपने पावर के लिए लोगों को उकसाने का काम किया है। उन्होंने कहा है कि उरी में हमला हुआ, कांग्रेस सरकार थी क्या? जैश चीफ मसूद को कंधार भेजा गया, कांग्रेस सरकार थी क्या? राहुल गांधी ने कहा है कि नरेंद्र मोदी देश का अपमान कर रहे हैं।